हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका आपके अपने चैनल फूडी पर हम हाज़र है एक बार फिर एक नई रेसिपी के साथ सुबह सुबह नाश्ता अगर मन लायक खाने को मिल जाए तो दिन बन जाता है अक्सर लोग डेली कम समय होने के कारण ब्रेड अंडा पोहा चीला जटपट बना कर खाते हैं और घर से निकल पड़ते हैं कुछ लोग तो नाश्ते के नाम पर सिर्फ एक गिलास दूद ही पीकर सोचते हैं कि उनका तो नाश्ता हो गया हाला कि आप थोड़ा सा समय निकाल कर रात में ही कुछ तयारी कर लें तो सुबह आसानी से टेस्ट्री और मज़ेदार ब्रेकफास्ट रेसिपी बना सकते हैं आपको यदी कटलिट खाना पसंद है तो हम आपको एक बेहद ही हेल्दी कटलिट की रेसिपी बताने जा रहे हैं आपने अब तक आलू के कटलिट खाए होंगे लेकिन ये कच्चे केले से बनने वाली कटलिट रेसिपी है कच्चा केला सेहत के लिए ऐसे भी काफी फायदेमंद होता है ये पाचन तंत्र को बूस्ट करता है तो चलिए जानते हैं बनाना कटलिट यानि कच्चे केले का कटलिट बनाने की रेसिपी इसको बनाने के लिए आपको सामगरी चाहिए कच्चे केले 3-4, हरी मिर्च 2-3, आधा कप मैदा, हरी मटर 1 चोटी गटोरी, लाल मिर्च पाउडर 1 चोटा चम्मच, नमक स्वादा नुसार, भूना हुआ जीरा 1 चम्मच, ब्रेड क्रम्स जरूरत के नुसार, तलने के लिए तेल अवशकता नुसार सबसे पहले आप केलों को बिना छिलका उतारे, टुकडों में काट लें, एक बरतन में पानी डाल कर इन्हें डालें और उबालें, जब केले पक जाएं तो गैस से उतार दें, आप मटर को मिक्सी में दरदरा पीस लें या फर हलका उबाल लें, एक बाउल में मैदा, केले और मटर को डाल कर अच्छी तरह से मैश करते हुए मिक्स करें, अब आप इस मिक्स्चर में लाल मिर्च पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर, हरी मिर्च बारी कटी हुई और नमक स्वादानुसार डाल कर मिलाएं, अगर मिश्रण अधिक सकते हैं, तो थोड़ा सा पान बॉल्स को चपता कर लें, एक प्लेट में ब्रेड क्रम्स रखें और इसमें कटलेट को लपेट दें, ऐसे ही सब ही बॉल्स को करते जाएं। कडाही में तेल डाल कर गन करें और एक साथ तीन से चार कटलेट डाल कर गोल्डन ब्राउन होने तक तल लें आप चाहे तो इसे पैन में हलका तेल डाल कर सेख भी सकते हैं इसे प्लेट में होट ग्रीन या रेड सॉस के साथ सर्व करें आप इसे नाश्ते में या फिर शाम में चाय के साथ बतौल स्नैक्स खाने का लुद्ध उठा सकते हैं कुछ लोग ब्रेड स्लाइस या बन के बीच भी कटिलेट को डाल कर खाना पसंद करते हैं आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कॉमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें ऐसी ही और शानदा रेसिपीज के लिए जुड़े रही हमारी शैनल फूडी के साथ धन्यवाद